नमस्ते दोस्तों, ओल्ड is गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज मैं आपको टी सीरीज के अंदर टी फोर्टी नाइन यानी कि टी उनचास, टी फोर्टी नाइन, अब तक जो टी सीरीज में जितने भी मैंने नुस्खे दिए हैं प्राय वो सभी बेहतर हैं, लेकिन ये उन सबसे ही बेहतर है। इसके कारण है वो मैं आपको बताता हूं। एक तो इस नुस्खे में यह खासियत है कि इसमें कोई नशे की चीज नहीं। दूसरी इस नुस्खे में खासियत है कि इसको डायबिटीज का पेशेंट भी ले सकता है। तीसरी इसमें खासियत है जिनको ब्लड प्रेशर अथवा कोलेस्ट्रॉल इत्यादि की कोई बीमारी हो वो भी इस नुस्खे को ले सकता है। और जो खासियत है इसकी कि हर प्रकृति के रोगी को, यानी कि इसको इस तरह से नुस्खा बनाया गया है कि जैसे वात, कफ और पित्त, कोई रोगी पित्त का होता है, कोई वात का होता है और कोई कफ का होता है, तो इसके अंदर तीनों प्रकृति के जो कंटेंट्स हैं वो इसके अंदर मैंने शामिल किए हैं। और मैं दावे के साथ कहता हूं कि ये नुस्खा कभी फेल नहीं होगा, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन इस नुस्खे के जो कंटेंट्स हैं वो सभी मिलते हैं, लेकिन जो पसारी थैलियां पिसी हुई बेचते हैं, अगर उनमें से आप थैलियां ला करके नुस्खा बनाएंगे तो हो सकता है कि नुस्खा काम न करे। सभी पंसारी एक से नहीं होते, लेकिन मुझे जानकारी मिली है कि जैसे सालम पंजा इसमें महंगा आइटम, रूमी मस्तंगी महंगा आइटम, तो ये लोग मैदा, आटा अथवा बेसन इसके अंदर मिला देते हैं। खैर उनकी वो जाने। आप एक काम कीजिए, देखिए एक बात देखिए ध्यान से कि ये जड़ी बूटियां आप साबुत अगर खरीदेंगे तो वो आपके साथ बेईमानी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको चीज सामने दिखेगी, वो जहां से निकाल के देंगे। लेकिन फिर भी ऐसे पंसारी से लें जो ईमानदार हो और जिसका नाम हो, और उसे आप ये कहें कि भाई ये हम हमारी सेहत के लिए ले रहे हैं, तुम दो रुपए के सवा दो रुपए ले लो, हमें इसमें कोई वो नहीं है ऐतराज, लेकिन हमें चीज बिल्कुल जड़ी बूटियां जो आपको दे, तो ये तो कोई भी आदमी जड़ी बूटी को यूं देख के मालूम कर सकता है कि अगर पुरानी है तो उसको यूं तोड़ के देखें।
तो पुरानी होगी तो उसमें से काला काला चूरा निकलेगा, और जो टूट करके और वैसा ही रंग अथवा सफेद होगा तो वो समझिए जड़ी बूटी ताजा है। तो इन सब जड़ी बूटियों को ला करके आप घर पे और चाहे घर वालों से अथवा एक लेबर लगा करके उसमें कंकर पत्थर अथवा जो भी कोई चीज है, क्योंकि देखिए जड़ी बूटियां सब जंगल में होती है, साथ में मिट्टी भी आती है और भी आते हैं, उन सबको साफ करके और सबसे पहले हमाम दस्ते के अंदर कूटिए। एक लेबर लगा लो, कोई दिक्कत नहीं। हमाम दस्ते में कूटने के बाद फिर थोड़ी थोड़ी मिक्सी में डाल करके, और आपको मैदे की तरह नहीं बनाना, आटे जैसी दवा बनानी। ये मैं आपको ये कहता हूं, अगर आपने मैदा जैसा बारीक बना लिया दवा काम नहीं करेगी, मामूली करेगी, क्योंकि उसके जो तत्व हैं, जो गुण हैं, वो अब आजकल के जो पाउडर आते हैं, जो भी है हिंगाष्टक चूर्ण अथवा कोई भी, तो वो लोग इतना महीन कर देते हैं, क्योंकि मशीनें बड़ी शक्तिशाली है फार्मेसियों के पास, इतना महीन कर देते हैं कि उनके जो पोषक तत्व वो तो वो ही खत्म हो जाते हैं। जैसे त्रिफला खाते हैं तो यहाँ गले में अटक जाता है, पानी पीना पड़ता है, क्योंकि मैदे जैसा त्रिफला को बना दिया। अरे वो क्या गुण करेगा, जो यहीं चिपकता है तो आगे जाके क्या करेगा। तो आयुर्वेद का हर चूर्ण वो आटे जैसा होना चाहिए और जो भस्म है वो मैदे जैसी होनी चाहिए। तो टी फोर्टी नाइन मैं आपको कंटेंट्स देखिए दो बार बताऊंगा और बिल्कुल साफ साफ बताऊंगा, तो आप रिकॉर्डिंग पंसारी के सामने जाके रख दीजिए, वो सब निकाल देगा। और बनाओ और खाओ। कुल मिलाकर के इसके अंदर जो चीज है वो मैं एक एक cantenc बोलता हूं। हाँ, बाराती तो वही होते हैं, दुल्हे बदलते रहते हैं, समझे आप। हाँ देखिए, मूसली सफेद पचास ग्राम, मूसली काली पचास ग्राम, बहमन लाल पचास ग्राम, बहमन सफेद पचास ग्राम, कोच पाउडर पचास ग्राम, बीज बंद पचास ग्राम, सतावरी पचास ग्राम, अश्वगंधा पचास ग्राम, उटंगन बीज पचास ग्राम, पंजा सालम तीस ग्राम, अक्करकरा तीस ग्राम, सिंगाड़ा की गिरी तीस ग्राम, बिदारी कंद पचास ग्राम, दालचीनी तीस ग्राम, लौंग तीस ग्राम, मुलहट्टी दो सौ ग्राम, आंवला 200 ग्राम, हरड़ बड़ी 150 ग्राम, बहेड़ा 150 ग्राम, गोरख मुंडी 100 ग्राम, मीठी सुरंजान शीरी 50 ग्राम, पुनर्नवा 70 ग्राम, गोखरू 70 ग्राम, ताल मखाना 100 ग्राम, सेमर मूसरा 60 ग्राम, निर्गुंडी 50 ग्राम, मस्तंगी 50 ग्राम, रस सिंदूर 15 ग्राम, शुद्ध शिलाजीत 100 ग्राम, बंग भस्म 40 ग्राम, मोती भस्म 25 ग्राम, स्वर्ण भस्म 15 ग्राम, परवाल पिष्टी 30 ग्राम और हाँ सिद्ध मकरध्वज 30 ग्राम, लोहा भस्म सहस्त्र पुटी 30 ग्राम, अब्रक भस्म सहस्त्र पुटी 20 ग्राम, उड़द की दाल घी के अंदर भुनी हुई 50 ग्राम, बहुफली 100 ग्राम, इसबगोल 100 ग्राम, बेदाना 100 ग्राम, शंखावली 50 ग्राम, केसर 20 ग्राम, कस्तूरी 20 ग्राम, अंबर 20 ग्राम, जुंदे बेदस्तर 20 ग्राम, बंसलोचन 30 ग्राम, तुलसी की जड़ का पाउडर 30 ग्राम, ऊंट कटारा की जड़ का पाउडर 50 ग्राम और तुलसी के बीज का पाउडर 50 ग्राम। तो ये उनचास हुई, मैं एक बार और बोल देता हूं। हाँ, मूसली सफेद 50, मूसली काली 50 ग्राम, बहमन लाल 50 ग्राम, बहमन सफेद 50 ग्राम, कोंच पाउडर 50 ग्राम, बीज बंद 50 ग्राम, शतावरी 50 ग्राम, अश्वगंधा 50 ग्राम, उटंगन बीज 50 ग्राम, सालम पंजा 30 ग्राम, अकरकरा 30 ग्राम, सिंगाड़ा गिरी 30 ग्राम, बिदारी कंद 50 ग्राम, दालचीनी 30 ग्राम, लवंग 30 ग्राम, मुलहट्टी 200 ग्राम, आंवला 200 ग्राम, हरड़ बड़ी 150 ग्राम, बहेड़ा 150 ग्राम, गोरख मुंडी 100 ग्राम, मीठी सुरंजान 50 ग्राम, पुनर्नवा 70 ग्राम, गोखरू 70 ग्राम, ताल मखाना 100 ग्राम। हाँ, मैं आगे बोल रहा हूं आपको। सेमर मूसरा 60 ग्राम, निर्गुंडी 50 ग्राम, मस्तंगी 50 ग्राम, रस सिंदूर 15 ग्राम, शुद्ध शिलाजीत 100 ग्राम, बंग भस्म 40 ग्राम, मोती भस्म 25 ग्राम, स्वर्ण भस्म 15 ग्राम, परवाल पिष्टी 30 ग्राम, सिद्ध मकरध्वज 30 ग्राम, लोह भस्म सहस्त्र पुटी 30 ग्राम, अब्रक भस्म सहस्त्र पुटी 20 ग्राम, उड़द की दाल घी में भुनी हुई 50 ग्राम, बहुफली 100 ग्राम, ईशब गोल 100 ग्राम, बेदाना 100 ग्राम, शंखावली 50 ग्राम, केसर 20 ग्राम, कस्तूरी 20 ग्राम, अंबर 20 ग्राम, जुंदे बेदस्तर 20 ग्राम, हंसलोचन तीस ग्राम, तुलसी की जड़ का पाउडर तीस ग्राम, ऊँट कटारा का पाउडर जड़ का पचास ग्राम और तुलसी के बीज पचास ग्राम। इस, इसके अंदर तुलसी के बीज भी शामिल है और तुलसी की जड़ भी है, दोनों चीजें इसके अंदर शामिल हैं। तो ये कुल मिलाकर के उनचास यानी forty nine, T forty nine हुई। अब मैं आपको मेजरमेंट बताता हूं कि ये लगभग 1200 ग्राम होता है। 1200 ग्राम यानी कि एक किलो और 200 ग्राम, एक किलो 200 ग्राम लगभग पाँच पच्चीस ग्राम इधर उधर ये आपका बनेगा। तो आप 10 ग्राम सुबह लेंगे और 10 ग्राम रात को लेंगे, मिश्री मिले हुए गाय के दूध के जरिए। तो लेने का मतलब कहीं भाई ये मैं क्लियर कर देता हूं, दूध में घोल के ले लेते हैं तो देखिए लुआब बन जाएगा। मुंह में ऐसे चम्मच डाला और ऊपर गाय का दूध पिया। तो ये दो टाइम लेंगे तो ये तीन किलो करीब सारा ही मिला करके हो जाएगा। तो इसको आप आधा बना लेवें तो एक आदमी का मैं ये मान के चलता हूं कि एक महीने का एक आदमी का छह सौ, साढ़े छह सौ ग्राम खुराक बनेगा। तो इस नुस्खे को दो महीना लेना है और किसी भी मौसम में आप ले सकते हैं। तो दो महीने का ये पूरा एक किलो दो सौ ग्राम ये बन जाएगा। तो ये सारी चीजें आपको पंसारी के यहाँ मिल जाएगी। और इसके अंदर परहेज के अंदर देखिए, मैं एक बात साफ बोलता हूं, आप मीठा दही एक कप ले सकते हैं, एक कटोरी ले सकते हैं, लेकिन इमली की खटाई आप नहीं खाएंगे और नींबू की डायरेक्ट खटाई नहीं खाएंगे। दाल में थोड़ा नींबू ले सकते हैं और कोई परहेज नहीं, सिर्फ दो परहेज, क्योंकि इमली की खटाई आदमी को नुकसान करती है, औरत को फायदा करती है। वो काहे कहावत है कि इमली की खटाई है वो उसके नीचे कोई भी रात भर सोता है तो बीमार हो जाता है, और नीम के नीचे रात भर कोई सोता है तो वो स्वस्थ हो जाता है। तो ये एक एक चीज की तासीर होती है, इसलिए हम सिर्फ इमली की खटाई पे ही जोर देते हैं। ये आप नहीं खाएंगे। इस नुस्खे को आप दो महीना कीजिए। कोई चीज आपको समझ में नहीं आए तो प्लीज मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मैं इतना समय नहीं दे पाता, मैं सुबह दो घंटा मैं आपको देता हूं।
साढ़े छह से सवा आठ, दो घंटा लगभग देता हूँ। या तो उस वक्त आप मुझसे बात करें अथवा आप कमेंट्स के अंदर लिखें तो कमेंट्स को मैं चेक करता हूँ तो मैं उसमें जवाब दूँगा। लेकिन कोई अगर ऐसा प्रश्न लिखेंगे जिसका जवाब बनता ही नहीं है तो मैं उसका जवाब नहीं दूँगा। हाँ, जो मुझको गाली देंगे उनको मैं आशीर्वाद ज़रूर दूँगा। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा गाली दीजिए। देखिए, ये हँसी मज़ाक की बात है, कुछ हँसी मज़ाक भी होना चाहिए। और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि टी फोर्टी नाइन का नुस्खा जो अब तक मैंने नुस्खे दिए हैं उनमें से सर्वश्रेष्ठ नुस्खा है। इसके अंदर देखिए, ये न गर्म करेगा, न ठंड करेगा, न कोई और तासीर करेगा। मुलठी, मुलठी जो है, मुलठी में इतने गुण होते हैं कि उसकी गिनती नहीं की जा सकती। कब पे अधिकार है उसका, एसिडिटी को खत्म करती है। और इसके अलावा जो सिंगाड़ा का आटा है वो तासीर में ठंडा होता है। और त्रिफला का इसके अंदर योग है, वो शरीर के तमाम टॉक्सिन्स को बाहर करेगा। गोरख मुंडी एक रसायन है, उसके लिए कोई चिंता करने की जरूरत नहीं। पुनर्नवा इसके अंदर है, वो आपको फिर से नया बनाएगा। और गोखरू पेशाब संबंधी कोई रोग है उसको ठीक करेगा। और ताल मखाना एक ताकतवर चीज है, सेमर का मूसरा ताकतवर चीज है। निर्गुंडी आपके शरीर में कहीं भी दर्द है उसको ठीक करेगा। अब इसमें जो शुद्ध शिलाजीत है तो शिलाजीत भी आपको फायदा करेगा। शिलाजीत में सब कुछ गुण होते हैं। और बंग भस्म ये आपके सेक्स पावर को बढ़ाएगा। मोती भस्म आपकी सेक्स पावर को बढ़ाएगा। स्वर्ण भस्म सेक्स पावर के अलावा हाई ब्लड प्रेशर पर भी कंट्रोल करेगा। परवाल पिष्टी, परवाल पिष्टी की तारी तासीर बिल्कुल ठंडी होती है, वो इनका बैलेंस बना के रखेगी और कई रोगों को ठीक करती है परवाल पिष्टी। और बाकी इसमें लो भस्म ये सस्ती है, सहस्त्रपुटी, तो शरीर में रक्त की जहां कमी है उसकी पूर्ति ये लो भस्म करेगी। अभ्रक भस्म, अभ्रक भस्म एक हजार पुटी, तो अभ्रक भस्म इसलिए इसमें दी गई है कि वो त्रिदोष नाशक है। शरीर में तीन ही दोष होते हैं, वात, कफ और पित्त। तीनों दोषों को दूर करेगी अभ्रक भस्म और शरीर के सत्तर परसेंट रोगों को ठीक करने की ताकत रखती है अभ्रक भस्म, जो कि कोई महँगी नहीं है। और इसके अलावा देखिए उड़द की दाल, ये कितनी सीख है, ये ताकतवर और पौष्टिक है, आपके वीर्य को गाढ़ा करेगी। बहुफली है, ये आपके वीर्य को गाढ़ा करेगी। ईसबगोल ये आपको कब्जी नहीं होने देगा और आपको वीर्य को गाढ़ा करेगा। बेदाना, बेदाना मतलब जो अनार से निकलता है बेदाना, वो इसका थोड़ा टेस्ट बनाएगा और एसिडिटी को खत्म करेगा।
शंखावली इसमें है, इसको शंख पुष्पी भी बोलते हैं। तो शंख पुष्पी मेमोरी, याददाश्त, जो मन से जो परेशान हो जाते हैं, हतो उत्साह हो जाते हैं, उनके ब्रेन के लिए शंखावली का योग है। केसर, केसर आदमी को लाल बनाती है, केसर आदमी को मस्त बनाती है। अरे जब भगवान ही केसर का तिलक लगाते हैं तो उसमें गुण तो गुण ही है। कस्तूरी, कस्तूरी आपको ताकत देगी, कुव्वत देगी और आपके कई रोगों को ठीक करेगी। अंबर, कस्तूरी अंबर और जूंदे बेदस्तर, कस्तूरी अंबर और जूंदे बेदस्तर, ये तीनों चीजें जैविक है। जैविक का मतलब ये है मेरा कि जैसे किसी जानवर के अंदर से निकली हुई है। केसर जैविक नहीं है। केसर की खेती होती है, अब कश्मीर के अंदर होती है, स्पेन के अंदर होती है। तो ये जो तीनों चीजें हैं, कस्तूरी और अंबर और जूंदे बेदस्तर, ये जैविक होती है। तो थोड़ा इनको खरीदने में कोशिश करें, ऑनलाइन मिले, कोशिश करें अच्छे पंसारी से लें ताकि आपको वो मिले। और इसके अंदर किसी को अगर गैस है, एसिडिटी बनती है, ये पतले दस्त आते हैं, अथवा शरीर के अंदर कमजोरी है, अथवा कफ का निकास नहीं होता, तो बंसलोचन इसके अंदर है। बंसलोचन शीतोफलादि चूर्ण का एक cantenc है, क्योंकि बंसलोचन में वो ताकत है कि वो कफ को बाहर करती है, कफ संबंधी कोई रोग को बाहर करती है। तो बंसलोचन बनता है, आसमान से जो बारिश की बूंदें गिरती हैं तो बांस के ऐसे पेड़ होते हैं, तो उसके ऊपर जो छेद होता है उसके अंदर एक बूंद दो बूंद इस तरह जाती है पानी की, आसमान के पानी की, तो वो अंदर जाके जम जाती है। फिर उसको बांस को चीर करके और खुरच करके निकालते हैं। देखिए असली बंसलोचन तो वही है। अब जैसा भी बाजार में मिलता है आपको काम में लेना है। और जो cantenc जो इसके हैं, इसमें देखिए तुलसी की जड़, ये शामिल इसलिए की है कि तुलसी की जड़ के अंदर बहुत गुण होते हैं। ये कीटाणुनाशक है, आपके शरीर के अंदर कोई दूसरा संक्रामक रोग वो प्रवेश नहीं करेगा। और तुलसी के बीज, तुलसी के बीज आपके धातु को गाढ़ा करेंगे और लुआब पैदा करेंगे। तो कुल मिलाकर के देखिए, खाली नुस्खा देने से कुछ भी नहीं होता। चाहे आप मेरा वीडियो ना सुने कोई बात नहीं, लेकिन मेरा काम है एक एक चीज को समझाना, किस चीज में क्या तासीर है, किस चीज में क्या तासीर है। क्योंकि जब तक आपके ये समझ में नहीं बैठेगा तो आप नुस्खे को करेंगे नहीं। जब ये सारा तालमेल, ये ऐसा नहीं है कि इधर से इधर लिख लिया, इधर से इधर लिख लिया, ऐसा कुछ नहीं।
ये डायबिटीज़ का रोगी ले सकता है क्योंकि इसके अंदर मीठा नहीं। तो डायबिटीज़ का जो रोगी है, वो इस पाउडर को लेता है तो वो दूध है गाय का फीका पिए। और जो ब्लड प्रेशर का और बाकी जो कोई भी रोगी है, उनको मिश्री अलाउ है, कोई दिक्कत नहीं, मिश्री के अंदर बहुत गुण है। तो इस नुस्खे को मिश्री के साथ मिला हुआ गाय का दूध से लें। अब मेरे को बहुत से ये प्रश्न पूछते हैं, कहते हैं कि हमें गाय का दूध उपलब्ध नहीं। मैं मानता हूँ ऐसी ऐसी बहुत जगह है जहाँ गाय का दूध उपलब्ध नहीं। तो वो थैली का दूध के अंदर वो उसको ही काम में ले लें, क्योंकि उसके अंदर मिक्स दूध आता है। गाय का दूध भी आता है, बकरी का भी आता है और भैंस का भी आता है तो वो उसको ले लें, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि देखिए दूध तो दूध ही होता है। और जहाँ दूध का बिल्कुल ही हिसाब नहीं बैठता है, जैसे फौज के अंदर अथवा कोई भी ऐसी जगह तो इस पाउडर को आप गुनगुने पानी से घूट घूट लें। गुनगुने पानी में और दूध में मैं समझता हूं कि ज्यादा फर्क नहीं। अरे अगर आप कोई दवाई नहीं लेकर के और गर्म किया हुआ अगर पानी रोज पिएंगे तो आपके शरीर के 60 परसेंट रोग तो यूं ठीक हो जाएंगे। तो जो दूध नहीं ले सकते, दूध जिनको नहीं पचता है, वो गुनगुने पानी से ले सकते हैं, लेकिन इसको शहद के साथ नहीं लें, शहद के साथ नहीं लें। तो दोस्तों, आज मैंने आपका 20 मिनट का समय लिया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसका लाभ उठाएंगे और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे। Thanks.